हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में हम चेक कर रहे हैं आपके पर्सन आपको क्या कहना चाहते हैं। रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। साथ ही में जनरल और कलेक्टिव भी है, तो ज़रूरी नहीं है सबसे करे। अगर आपसे करे तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर से करें। कंडीशनिंग, मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन पे ना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा टर्म्स एंड कंडीशंस लगाई जा रही हैं, बहुत ज़्यादा उनको बांध के रखने की कोशिश की जा रही है और ये कोशिश उनकी फैमिली की तरफ से है। उनकी फैमिली नहीं चाहती कि आप दोनों एक हों, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हैं और आपको कहना चाहते हैं कि उनकी लाख कोशिशों के बावजूद भी वो आगे नहीं बढ़ पा रहे। थंडरबोल्ट, उनको ऐसा लगता है कि इस कनेक्शन में वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे, जिसकी वजह से हो सकता है आप भी बहुत सैड हों एंड वो भी बहुत सैड हैं। उन्हें लगता है कि अगर आप उन्हें नहीं मिले तो नो मैटर कि उनके पास क्या है, लेकिन अंदर से वो इतने खोखले हो जाएंगे कि उनके मन में खुशी और होप बचेगी नहीं और डेफिनेटली आपके बिना उनके लाइफ जस्ट लाइक एक टावर मोमेंट की तरह है जिसमें कोई हैप्पीनेस नहीं है, कोई खुशी नहीं है, कुछ भी अच्छा नहीं होगा और कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। वो आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, एक्शन लेना चाहते हैं, बट फैमिली के काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल में है। काफ़ी टूटा हुआ र्यून और स्पॉइल फील कर रहे हैं। उनके लाइफ में चल रही है ट्रांसफॉर्मेशन एंड कॉम्प्रोमाइज़। वो कहना चाह रहे हैं कि इस टाइम वो सिचुएशन को काफ़ी बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, बट थिंग्स बैलेंस हो ही नहीं रही। काफ़ी कॉम्प्रोमाइज़ झेलना पड़ रहा है उनको भी, और वो ये भी जानते हैं कि काफ़ी कॉम्प्रोमाइज़ आप भी कर रहे हो। Six fifteen twenty four important dates हो सकती हैं। Ten nineteen twenty eight one important हो सकती है। Five fourteen twenty three important हो सकती है। सिक्सटीन इंपॉर्टेंट हो सकती है। फिफ्टीन इंपॉर्टेंट हो सकती हैं डेट्स आपके लिए। Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius. And अगर मैं इनिशियल्स की बात बताऊं तो डी इंपॉर्टेंट हो सकता है, T N G O I C B L M P R I E S, ये इनिशियल्स आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। तो आपके पर्सन इस टाइम बहुत परेशान हैं बिकॉज फैमिली नहीं मान रही है उनकी या फिर आपकी। लगातार बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, ट्रांसफॉर्मेशन चल रही है आप दोनों की लाइफ में और वो आपको कहना चाह रहे हैं कि वो पूरी एफर्ट्स लगा रहे हैं, पूरी कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए उन्हें कोई होप नहीं दिख रही। लेकिन वो ये कहना चाहते हैं कि बहुत जल्दी वो कोशिश करके चीज़ों को बैलेंस करके आपकी तरफ बढ़ेंगे, तो तब तक आपको पॉजिटिव रहना है। May God bless you friends. जिसके लिए भी ये रीडिंग है मैं आपके लिए प्रेयर करूँगी। Thank you so much for watching. Have a good day.